Hello everyone, greetings from doctor Rashmi's homeopathy. आज की इस वीडियो में हम जानेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट दवा ओफोरिनम के बारे में। ओफोरिनम जो कि मार्केट में ओवरएनम के नाम से अवेलेबल है, ये एक बहुत ही कॉमन homeopathic medicine है जो कि मोस्टली फीमेल कॉम्प्लेंट्स में यूज़ की जाती है। ये एक सॉरकोड है, यानी कि ये हमारे बॉडी के हेल्दी सीक्रेशंस, हेल्दी पार्ट से बनाई जाती है। तो ओफोरिनम या ओवेरियनम कह सकते हैं, ये बनाया जाता है शीप के ओवेरियन सीक्रेशन से। जो शीप की ओवरी यानी भेड़ की जो ओवरीज होती है उनके सीक्रेशंस से ये homeopathic medicine बनाई जाती है और इसके बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स हैं, बहुत ही ज़्यादा इसके यूजेस हैं। सबसे पहले हम क्लिनिकल सिम्टम्स के बारे में जानते हैं कि किन किन कॉम्प्लेंट्स में यूज़ की जाती है। देन अगेन मैं आपको बताऊंगी उसके बारे में डिटेल्स कि कैसे कैसे सिम्टम्स आप चूज़ करके इस दवा को ले सकते हैं। सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट सिम्टम जिसमें ये दवा यूज़ होती है वो है आपकी ओवेरियन कॉम्प्लेंट्स, चाहे ओवेरियन सिस्ट हो, पीसीओडी का प्रॉब्लम हो, ये ओवरी को रिमूव कर दिया गया हो, आपके मेंस्ट्रुअल कंप्लेंट्स हो, आपके मेनोपॉज पास में आ रहा हो, या कोई भी दूसरे जो हार्मोनल इश्यूज होते हैं, या अमीनोरिया का प्रॉब्लम है, या लिबिडो की कमी है, इन सारी कंप्लेंट्स में ये दवा यूज़ होती है। अब हम डिटेल में जानते हैं एक एक सिम्टम के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे पीसीओडी या पीसीओएस के बारे में। पीसीओडी यानी आपकी जो पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज या पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम, जो आपके सिस्ट के अंदर बहुत सारे मल्टीपल आपके सिस्ट बनने लगते हैं और वो सिस्ट जो है रिजॉल्व नहीं होते हैं और आपका जो हार्मोन होता है बिल्कुल इबैलेंस हो जाता है पूरे शरीर में, आपको बॉडी वेट बहुत ज़्यादा बढ़ने लगता है, आपके due to the hormonal changes hair आपके बॉडी में लाइक इरेगुलर मेंसेस हो जाते हैं, यहाँ पे हेयर आने लगते हैं या आपके फ्लॉक्स बनने लगते हैं, साइड फ्लॉक्स होते हैं। तो ये सारे सिम्टम्स में ये दवा यूज़ होती है। तो ओवेरियन रिवर्सल के लिए भी इस दवा को यूज़ किया जा सकता है। ऑफ कोर्स दूसरी दवाइयाँ भी लगेंगी साथ में, आपकी कॉन्स्टिट्यूशन दवा भी लगेगी, लेकिन इस दवा को साथ में देने से आपके ओवरी से रिलेटेड बहुत सारे इश्यूज में आपको रिलीफ मिलता है। इसके अलावा कई बार ऐसा देखा जाता है कि जो पीसीओडी है वो एक अलग इशू है, लेकिन पीसीओडी और पीसीओएस के अलावा ओवेरी जब सिस्ट होते हैं, जैसे चॉकलेट सिस्ट है या हेमरेजिक सिस्ट है, जिसमें चॉकलेट सिस्ट का मतलब हुआ कि आपका जो जो टिश्यू है जो आपके यूट्रस में होना चाहिए वो ओवरी में जाकर के वहाँ पर उसमें ब्लीडिंग हो रही है, लंबे समय से वहाँ पे ब्लड इकट्ठा हुआ जा रहा है, जो कि देखने में टैरी कलर का या ब्लैकिश कलर का हो जाता है, जिसको हम चॉकलेट सिस्ट बोलते हैं। इसके अलावा जो हेमरेजिक सिस्ट है, यानी वो सिस्ट जो आपके होते तो आपके ओवरी के सिस्ट ही होते हैं, कहीं बाहर से नहीं आए होते हैं as in the chocolate cyst, लेकिन ये रिजॉल्व नहीं होते हैं। जैसे कि जो कॉर्पस ल्यूटियम होता है वो उसको डिजॉल्व हो जाना चाहिए आफ्टर दिस, जो आपने एग रिलीज कर दिया उसने, लेकिन अगर वहाँ पर उसने वो डिजॉल्व नहीं हुआ, वहाँ पर बार बार उसमें ब्लीडिंग होती रही तो वो हेमरेजिक सिस्ट हो जाएगी। मैंने दोनों टॉपिक्स के ऊपर, हेमरेजिक सिस्ट और चॉकलेट सिस्ट के ऊपर डिटेल में वीडियोस बना रखी हैं। यहाँ पे मैंने शॉर्ट में समझाया है कि ये दोनों तरह की जो सिस्ट होती हैं उसमें भी ओफोरिनम दवा का बहुत अच्छा प्रयोग रहता है।
कई बार ऐसे भी सिस्ट होते हैं जो कि अल्ट्रासाउंड में तो दिखते हैं लेकिन आपको कोई सिम्टम नहीं कॉज कर रहे होते हैं, आ, सिर्फ आपको कई बार पीरियड्स आगे पीछे हो जाते हैं, इरेगुलर हो जाते हैं। तो irregular periods due to the presence of the cyst, तो यहाँ पर भी एक बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेशन हो जाता है। एक और इंपॉर्टेंट कंडीशन आती है कि अगर बॉडी में बहुत सारे सिस्ट हो गए, फाइब्रॉइड्स भी शरीर में बहुत, आपके यूट्रस में बहुत ज़्यादा बन गए और डॉक्टर आपको एडवाइस करता है कि आप सब कुछ रिमूव करवा दो, हिस्टेरेक्टोमी हो जाती है आपके साथ में, ओवरीज भी कई बार निकाल देते हैं आपके यूट्रस के साथ में, तो उसके, उसके साथ में आपके शरीर के अंदर प्री मेनोपॉजल यानी कि मेनोपॉज आने से पहले ही बहुत सारे बदलाव आने लग जाते हैं। वही सारे बदलाव जो आपके हार्मोन के जाने के समय होने चाहिए थे, अगर पहले ही आपके ओवरीज निकाल दिए तो आपके शरीर में हार्मोन्स तो आएंगे ही नहीं। स्पेशली जो ईस्ट्रोजन हार्मोन है वो आपके शरीर में बहुत ही ज़्यादा ड्रास्टिकली लेवल्स उसके कम हो जाएंगे, तो आपको बहुत तरह के इश्यूज आ सकते हैं। तो अगर यूट्रस के साथ साथ में ओवरीज निकाली जाएंगे तो आपके हार्मोनल इश्यूज आएंगे, बहुत ज़्यादा आपको इरिटेशन, हॉट फ्लैशेस, इस तरह के सिम्टम्स आएंगे, स्किन पर इचिंग, ये सारी कंडीशंस में भी ये दवा दी जाती है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन जहाँ पर मैं इसका यूज़ करती हूँ वो है मेनोपॉजल सिंड्रोम। मेनोपॉज के दौरान यानी आपके जो एज है वो 45 से ऊपर हो चुकी है, 48-50 में आप पहुंच चुके हैं, तो आपके पीरियड्स इरेगुलर हो जाएंगे, मूड स्विंग्स बहुत ज़्यादा आएंगे, रातों में नींद नहीं आएगी, बेचैनी बहुत ज़्यादा होगी, एंग्जाइटी दिमाग में भी चलती रहेगी, फिजिकल एंग्जाइटी भी बहुत ज़्यादा होगी और इंसोम्निया होगा, यानी रात रात भर आप जगते रहेंगे। बहुत से पेशेंट ऐसे हैं जो नॉइज़ को बहुत सेंसिटिव हो जाते हैं, छोटी सी आवाज़ से एकदम डरने लग जाते हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि ड्यूरिंग द मेनोपॉज बहुत सारी फीमेल्स हैं जो बहुत ही अपने बस में नहीं रहती है, उनको लगता है कि उनको उनके ऊपर कोई कंट्रोल दूसरा कर रहा है, बहुत ज़्यादा उनको गर्मी से चढ़ेगी, एकदम से पसीना आएगा। तो ये सारे जो सिम्टम्स होते हैं ये मेनोपॉजल सिम्टम्स होते हैं। तो अगर ये बहुत ज़्यादा ट्रबलसम है तो बहुत सारे फीमेल्स को थेरेपी लेनी पड़ती है जिसको एचआरटी बोलते हैं, हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी लेनी पड़ती है। लेकिन अगर आप वो नहीं लेना चाहते हैं और इस सिम्टम्स से निकलना चाहते हैं तब आप इस दवा का यूज़ कर सकते हैं। ये सारे सारे जितने भी आपके मेनोपॉजल सिम्टम्स होते हैं उसको दूर करने में इस दवा का बहुत अच्छा रोल रहा है। तो मैंने बहुत सारी मेरी पेशेंट्स हैं जो रेगुलरली मेरे से अपने मेनोपॉजल फेज़ को अच्छे से निकल जाए उसके लिए प्रिपेयर हो जाए, तो उसके केसेस में हम इसको यूज़ करते हैं। जो मेनोपॉजल सिम्टम्स होते हैं ये ज़्यादातर जेनेटिक्स में होते हैं। अगर आपकी मदर को बहुत ज़्यादा परेशानियां हुई तो ड्यूरिंग द मेनोपॉज रात रात भर जागना और एवरीथिंग जो भी चीज़ें मैंने अभी बताई हैं, तब आपको चांसेस हैं कि ज़्यादा ये प्रॉब्लम्स होती हैं। बहुत सारी फीमेल्स हैं जिनको कोई भी इश्यूज नहीं होते हैं, मेनोपॉज बहुत आसानी से निकल जाता है। नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जहाँ पर आप इसको ले सकते हैं वो है एक्ने रोजेशिया, जिसको अकेले रोजेशिया भी बोला जाता है, जो एक एक्ने का एक टाइप ही बोला जाता था, लेकिन इसका एक्ने जैसा कोई रीज़न नहीं है। ये कई बार अनएक्सप्लेन्ड रीज़न होता है। चेहरे के अंदर, हमारे फेस के अंदर बहुत ज़्यादा रेडनेस बनी रहना, बहुत ज़्यादा स्पेशली नोज़ के पास नाक हमेशा लाल रहना या छोटे छोटे से पिंपल्स आते रहना, एकदम बारीक बारीक से पस फील्ड पिंपल्स आना, और ये मिडिल एज फीमेल्स के अंदर हो रही हो, जो प्यूबर्टी में हो रहा है, जो एक्ने वल्गैरिस होता है उसकी बात नहीं कर रही हूँ, सिर्फ ये जो मिडिल एज फीमेल्स हैं या मिडिल एज मेल जो मेल्स हैं उनके अंदर अगर एक्ने रोजेशिया का प्रॉब्लम हो रहा है, यानी तीस साल के बाद अगर पिंपल्स आने शुरू हो रहे हैं, तब इस दवा का यूज़ कर सकते हैं। जहाँ तक बात करें एक्ने रोजेशिया की, तो उसका कोई कारण नहीं पता लगता है कि ये क्यों होता है, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि हमारा फेस कई बार बहुत सेंसिटिव हो जाता है, सन से एग्रेवेशन बहुत होती है, ऐसे लोग जब बाहर निकलते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा फेस पे इचिंग होती है या उनके चेहरे की लाली बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और एक्ने रोजेशिया का मेन जो कारण बताया जाता है कि हमारे फेस के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो हमारी बॉडी, हमारे फेस के लिए अच्छे होते हैं, नुकसान नहीं करते हैं, लेकिन कुछ लोगों के अंदर ये छोटे छोटे से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हमको निकट ऐसे दिखते भी नहीं हैं, वो स्किन में इन्फ्लेमेशन कॉज करते हैं और ये इन्फ्लेमेशन लाइफ लॉन्ग रहता है, बहुत लंबे समय तक बना रहता है। नाक में ज़्यादातर स्वेलिंग हो जाती है, चेहरा एकदम लाल लाल सा हुआ पड़ा रहता है। तो एक्ने रोजेशिया के लिए भी इस दवा को मैंने भी क्लिनिकली प्रयोग किया है और इसका रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है। तो ऑल इन ऑल ये जो दवा होती है आपकी हार्मोनल इम्बैलेंस को ठीक करने के लिए होती है। अगर हम बात हार्मोनल इम्बैलेंस की करें तो अगला टॉपिक आ जाएगा अमीनोरिया, यानी आपको पीरियड्स नहीं आ रहे हैं। अब इनिशियली अगर भी पीरियड्स नहीं आ रहे हैं, यानी प्राइमरी अमीनोरिया है, बच्ची की एज हो चुकी है, प्यूबर्टी की एज हो चुकी है, चौदह पंद्रह साल तक भी पीरियड्स नहीं आ रहे हैं, इसको हम प्राइमरी अमीनोरिया बोलते हैं। पीरियड्स आने शुरू हो गए, बीच में किसी बात के कारण प्रेगनेंसी के बाद दोबारा स्टार्ट नहीं हुए, डिलीवरी के बाद दोबारा स्टार्ट नहीं हुए, या आ, किसी और रीज़न से आप पीरियड्स एकदम से रुक गए, दोनों तरह के अमीनोरिया में इस दवा का प्रयोग रहता है। क्योंकि अमीनोरिया यानी आपके पीरियड्स लैक हो रहे हैं, मतलब हार्मोन्स आपकी ओवरी से अच्छे से रिलीज नहीं हो रहे हैं, तब इस दवा का प्रयोग रहता है। एक और इम्पॉर्टेंट यूज जो इस दवा का होता है वो है लैक ऑफ लिबिडो। बहुत सारी फीमेल्स के अंदर due to the hormonal imbalance libido का डिज़ायर नहीं होता, सेक्सुअल डिज़ायर बहुत कम हो जाता है। ऐसा अक्सर देखा जाता है आफ्टर द डिलीवरी. डिलीवरी के बाद बहुत सारी ऐसी फीमेल्स होती हैं जिनके अंदर बॉडी के अंदर से चेंजेस जो होते हैं उसको अडेप्ट नहीं कर पाती ठीक से, हार्मोन्स डिस्टर्ब्ड रहते हैं और उनको डिज़ायर्स बिल्कुल नहीं होती हैं, सेक्सुअल थॉट्स भी उनको नहीं आते हैं, या वे ऐसा चाहती भी नहीं है क्योंकि उनकी बॉडी उसको परमिट नहीं करती है, उनके अंदर वो फीलिंग ही नहीं आती है to the lack of the hormone. और बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जिसमें आफ्टर द डिलीवरी बहुत समय तक उनका लिबिडो बढ़ा ही नहीं, तो ऐसे केसेस में भी ये यूज़ होती है। तो ये जो दवा है पर्टिकुलरली फीमेल्स के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट दवा है। अगर हम बात करें पीसीओडी से लेकर अमेनोरिया से लेकर एक्ने रोजेशिया है, लैक ऑफ लिबिडो है, या जो मेनोपॉजल फेज है, इतने सारे फेजेस को ये कवर करती है। अगर महिला के अंदर, कोई भी महिला है जिसके अंदर कोई भी दूसरे इश्यूज नहीं है, लेकिन सिर्फ अपने हार्मोन के चक्कर में, यानी पीरियड्स ठीक से नहीं आ रहे हैं, मेनोपॉजल फेज है यानी एवरीथिंग जो भी हमने डिस्कस किया, इसके कारण वो बहुत ज़्यादा डिस्ट्रेस्ड रहती है, बहुत परेशान रहती है, उसका मूड अच्छा नहीं रहता है, डिससेटिस्फाइड रहती है हमेशा, ग्लूमी यानी कि हमेशा अकेलेपन उसको समझ आता है, खुश मिजाज नहीं रहती, क्योंकि इतनी सारी परेशानियां ऑलरेडी उनके साथ हो चुकी हैं कि अपनी पीरियड्स के चक्कर में वो परेशान है, तो उन केसेस में ऐसे फीमेल्स को ये दवा दी जा सकती है। अब हम बात करते हैं इस दवा की डोसेस के बारे में। ये जो दवा होती है मोस्टली अवेलेबल होती है ट्राइचुरेशन यानी टैबलेट फॉर्म में और लिक्विड फॉर्म में। ज़्यादातर मैं इस दवा को ट्राइचुरेशन में यूज़ करती हूँ। अगर इस दवा को लेना है तो आप ओफोरेनम या ओवरेनम की थ्री एक्स टैबलेट ले सकते हैं। इसकी दो दो टैबलेट दिन में तीन बार आप ले सकते हैं, लेकिन ध्यान इस बात का रखें कि सिम्टम्स आपके साथ मैच होना चाहिए, इस दवा की आपको ज़रूरत होनी चाहिए और बेस्ट होगा अगर आप डॉक्टर को मिल करके अपने रिपोर्ट्स वगैरह शेयर करके ही इस दवा को यूज़ करें, क्योंकि अगर आप इस दवा को यूज़ कर रहे हैं तो आपको श्योर होना पड़ेगा कि आपको पीसीओडी है, पीसीओएस है, मेनोपॉजल फेज है, आपके हार्मोन लेवल्स कम है, हो सकता है आपको एलएच और एफएसएच के लेवल्स कराने पड़े उस दवा को स्टार्ट करने से पहले। तो कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है, अदरवाइज ये दवा सभी फीमेल्स के लिए पूरी तरह से सेफ है। ये सारी जो इन्फॉर्मेशन थी होम्योपैथिक मेडिसिन ओफोरेनम के बारे में थी। आई होप कि ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। Wishing a very good health. Thanks for watching.